यदि आप पिछले वीडियो को नहीं देखे हैं तो ज़रूर देखें, क्योंकि आप सीरियल यदि पढ़ते हैं तो आपका कोई भी question छूटेगा नहीं और कंप्यूटर साइंस से संबंधित जो भी आपको question में प्रॉब्लम हो रहा है या दिक्कत हो रहा है उसमें कोई दिक्कत नहीं होगा। यह वी वी आई question है और यह फुल्ली कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए है। कोई भी एग्ज़ाम दीजिए, आप ज़रूर इसको देखिए। यदि आप इन सभी question को देखे रहेंगे तो कोई ऐसा एग्ज़ाम नहीं है एक भी question आपको छूटेगा, इसीलिए ज़रूर देखें। और इसमें आपको question चलते रहेगा जब तक आपको वी वी आई question नहीं अंत होता है। तो यदि आप पिछले videos one two three four five part किया हुआ है तो इस तरह से आप सीरियल ज़रूर देखें। और यदि दूसरे जगह आप हैं और इस वीडियोज़ को यदि शेयर करते हैं तो जिससे आपके साथ दोस्त सबको ज़्यादा बेनिफिट हो, उसके लिए वीडियोज़ को शेयर करें। और आप क्या करें, देखिए पढ़ाई का यहाँ पे मोटिवेशन कोर्स भी दिया जा रहा है और आप लोग के बीच भी देंगे। तो मोटिवेशन का मतलब होता है, ये देखिए मानसिकता क्या होता है पढ़ाई के दौर में, सबसे पहले विद्यार्थी समझ ही नहीं पाते हैं हमको करना क्या है, नहीं करना है। देखिए पढ़ाई तो सब करते हैं, कौन ऐसा को जो भी स्टूडेंट है सब पढ़ाई करते हैं, लेकिन देखिएगा बहुत कम ही सफल हो पाते हैं। इसका रीज़न है मेहनत खूब करते हैं, लेकिन क्या-क्या पढ़ना चाहिए उसके आधार पे नहीं चलते हैं, जिससे वो असफल हो जाते हैं। आ, सफल होना है तो आपको क्या करना होगा, कुछ अलग करना होगा, और कुछ ज़्यादा अलग नहीं करना होता है। ऐसा नहीं आपको चौबीस चौबीस घंटा पढ़ना पड़ेगा, बारह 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 घंटा रटना पड़ेगा, ऐसा भी बात नहीं है। देखिए आपको समझ बदलना होगा, सोच बदलना होगा। और कैसे, देखिए दूसरे के देखिएगा कोई कोई क्या करेगा, मैट्रिक इंटर पास करेगा तो देखिएगा बहुत नंबर लाएगा, यानी कि टॉपर बन जाएगा। मैट्रिक में टॉपर है, इंटर में टॉपर है, लेकिन कोई एग्ज़ाम नहीं पास कर पाता है या वो सफल नहीं हो पाता है। तो इसका रीज़न जानते हैं, आज जो थर्ड डिवीज़न किया ना तो वो क्या होता है, वो सफल हो जाता है। इसका रीज़न एक ही है, देखिए क्या होता है, पढ़ाई के क्रम में जब सफल वो टॉपर बना था उस समय वो मेहनत किया था, और उससे आगे भी टॉपर टॉपर बना तो मेहनत को जारी रखा, लेकिन क्या किया, टॉपर तो बना, उसके आधार पे उसको क्या हो गया, तो उसको लगा हम आगे बहुत आगे निकल गए हैं, वो मेहनत करना छोड़ दिया, जिससे उसको पीछे हो गया, कुछ ना कुछ question उसको कुछ ना कुछ टूटी रह गए। अब वो पीछे वाला जो स्टूडेंट था ना, वो थर्ड डिवीजन जो किया था वो धीरे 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 पढ़ते गया। तो कछुआ और खरवे खरगोश का कहानी तो आप लोग जानते हैं। तो कछुआ खरगोश में क्या होता है, कछुआ जो होता है ना धीरे धीरे चलते रहा और खरगोश क्या बहुत तेज़ी से चला और रास्ता में आराम करने लगा, इसीलिए पीछे हो गया। तो यही सब रीज़न होता है जिसके कारण पीछे हो जाते हैं। और पीछे पीछे होने का कारण क्या होता है, बहुत ऐसे जगह हैं जहाँ पे समझाया नहीं जाता है। समझाने के बाद देखिए, कोई भी टीचर हो, यदि टीचर अच्छे हैं तो वो समझाएंगे, आपको लिखाई से कोई मतलब नहीं है, उसको समझाना है। देखिए, समझाने के क्रम में क्या होता है, जो बात हम एक घंटा में, एक घंटा में हम बोल देंगे, उतना लिख पाना असंभव है। उदाहरण लीजिए, आप दिन में क्या-क्या काम करते हैं, क्या सभी काम को आप नोट कर सकते हैं? नोट यदि कर लीजिएगा तो क्या होगा, बड़ा बड़ा एक गोदाम भर जाएगा आपको लिखते लिखते। क्या होता है, सभी बातों को लिखा नहीं जा सकता है, और समझ के यदि आप काम करते हैं तो वो समझा हुआ चीज़ आपको पता भी नहीं रहेगा हम कितना चीज़ समझे हुए हैं। तो देखिए, आप क्या कीजिए, समझ के पढ़िए, और यदि आपको समझ में नहीं आता है तो टीचर से पूछिए, दूसरे से सहयोग लीजिए। यदि समझ में आ रहा है तो याद करने का, जानकारी लेने का कई नियम है, वो सब आप लोग को बताऊंगा। और क्या कीजिए, आपको यही वन लाइनर question है। देखिए, पढ़ने वाले स्टूडेंट क्या करेंगे, इसको क्या करेंगे, अपना कॉपी पे चैप्टर बाय चैप्टर लिखेंगे, और आप वीडियो तो देख रहे हैं, उसको कॉपी पे लिख लिख के भी पढ़ेंगे। उससे क्या होगा, आप ए बी सी डी कभी भूलते हैं? नहीं भूलते हैं। क्यों नहीं भूलते हैं? क्योंकि करोड़ों बार यूज कर लेते हैं। अ आ से यरल व तक आप पढ़े हैं, हिंदी होता है आपको पढ़ने के लिए, तो क्या होता है, हिंदी में आप क्या करते हैं, सभी को क्या करते हैं, याद करते हैं, अ आ को नहीं याद है। क्या कोई कहेगा भूल जाइए ए बी सी डी, कभी भूल जाइएगा? नहीं भूल सकते हैं। क्यों नहीं भूल सकते? क्योंकि करोड़ों बार यू वो यूज हो चुका है। उसी तरह आप वन लाइनर question लेते हैं या कोई भी बुक पढ़ते हैं तो उसको बार बार रिपीटेशन कीजिए, रटिए मत। हम ये नहीं करें रटिए डेली, रटना नहीं है, डेली पढ़िए। देखिए पढ़ने का क्या होता है, एक पन्ना आप पढ़िए, एक दिन में मान के चलिए दस question आप पढ़ लिए, दस question को एक बार पढ़ लीजिए, सुबह में भी पढ़ लीजिए, शाम में भी एक बार पढ़ लीजिए। यदि फिर दूसरे दिन भी वही प्रक्रिया कीजिए, तीसरे भी दिन, चौथा दिन, पांचवा दिन, इसी तरह करते जाइएगा ना तो आपको दस दस question, सौ सौ पचास पचास बीस बीस question आप ले लीजिएगा, तब पर भी आप हंड्रेड परसेंट सफल हो जाइएगा। कभी सोचे हैं आप मैट्रिक कैसे पास कर गए? यदि सोच लीजिए मैट्रिक यानी कि टेंथ क्लास में गए तो यानी कि दस साल आप पढ़े, दस साल में आप बीस बीस question वन क्लास से शुरू कर देते, बीस बीस question यह हमको पढ़ लेना है, ध्यान में रखना है, दस question मात्र, तो कितना question होता। अभी आप कंपटीशन क्या, कोई भी I S भी, I S का भी सपना देख लीजिएगा ना, तो जीरो लेवल से आप धीरे धीरे पढ़ाई कीजिएगा तो I S का सपना आपका सफल रहेगा। लेकिन कुछ कुछ हम लोगों में त्रुटि हो जाता है, और कोई कोई ऐसे भी कहीं ऐसे भी होता है, मार्गदर्शन की कमी से हम लोग पीछे रह जाते हैं। देखिए मार्गदर्शन आपको कितनों पढ़िए, लेकिन मार्गदर्शन सही नहीं मिलेगा ना तो आप जगह तक नहीं पहुँच पाइएगा, आप रास्ता में ही रह जाइएगा। आप ले लीजिए, मान के चलिए, देखिए हम भी जॉब करते हैं, आप लोग को पढ़ा भी रहे हैं, क्योंकि हम टाइम निकालते हैं, छः बजे से क्लास देते हैं दस बजे तक, हमको ऑफिस भी जाना होता है, ऑफिस उसी बीच में टाइम निकालना है। देखिए टाइम निकाल, हम भी चाहेंगे सात बजे सो के उठे तो क्या हम ट्यूशन क्लास कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे ना। ऑफिस का भी काम देखना है, ऑफिस का ईमानदारी से कीजिए। देखिए ऑफिस का बहुत ऐसा नियम है, वो भी आप लोग को बताएंगे कैसे आप लोग को काम होता है, क्यों आपको क्या ऑफिशियल में क्या होता है और प्राइवेट में क्यों नहीं आगे बढ़ पाते हैं। तो देखिए प्राइवेट क्या होता है, ऑफिस में जितना काम करते हैं ना और उतना मेहनत कर दीजिएगा आप प्राइवेट सेक्टर में तो वो आप बहुत आगे बढ़ जाइएगा, सैलरी से कई गुना आप कमा लीजिएगा। क्यों जानते हैं, उसमें जो जॉब करता है ना वो बॉस का डर होता है, और जो अपना काम करता है ना उसमें डर डर नहीं होता है। देखिए किराना एक कोई दुकान खोला है, एक एग्जाम्पल लेते हैं, और किराना दुकान खोला है और उसको क्या किया है तो किराना दुकान पे बैठता है लोग, और क्या होता है उसका किराना सही से नहीं चल पाता है। जानते हैं इसका रीज़न क्या है? वो क्या करता है, सोचता है मेरा काम है, यदि कहीं पे मेहमानी जाना है ना तो पाँच दिन जाके मेहमानिए जाके खा लेगा। अब वो क्या करेगा, मेहमानिए में घूमता फिरता रहेगा, तो दस दिन तो वो उधरे रह गया, सब कस्टमर कट जाता है। तो इससे क्या होता है, ऑफिस में ऐसा होगा दो दिन छुट्टी पे चल जाएगा, तीसरे दिन सैलरी काट लेगा, पैसा के डर से आप जाइएगा। तो ये सब रीज़न होता है, कैसे रीज़न होता है। देखिए पढ़ाई कीजिएगा ना, ईमानदारी से कीजिएगा तो ज़रूर आप सफल होइएगा। चलिए क्वेश्चन को लेके आगे बढ़ते हैं, फिर इसी तरह देते रहेंगे। आप लोग वीडियोज़ को ज़रूर देखें और यदि अच्छा से देखते हैं तो अच्छा ही रिजल्ट रहेगा। तो देखते हैं, आगे बढ़ते हैं। और देखिए ये आपको एक हज़ार पाँच सौ, छः सौ, सात सौ, आठ सौ question, नौ सौ, एक हज़ार भी क्वेश्चन आपको यदि दिमाग में सेट रहता है तो बहुत ऐसा क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछ देगा और आप क्या कीजिएगा उसे सफल भी हो सकते हैं। कुछ कुछ मार्क के लिए कोई कोई स्टूडेंट लटक जाते हैं, इसका रीज़न है कुछ कुछ चीज़ को आप कंट्रोल कीजिए और पढ़ाई पे ज़्यादा ध्यान दीजिए। ज़्यादा बात करने से देखिए क्या होता है, ज़्यादा आपको मोटिवेशन देंगे लेकिन आपको देखिए क्या होता है, ज़्यादा समझाने पर समझ पाता है कोई। देखिए समझिएगा नहीं ना तो कोई क्वेश्चन आपको कोई जीरो लगेगा। यही चल रहा है ना, कोई अच्छा से देखेगा, कोई अच्छा से नहीं देखेगा, एक लाइन देखेगा, अरे पूरा वीडियोज तो देखिए, कम से कम पूरा बात तो समझिए क्या करें, तो उसको देख के आप पढ़िएगा ना तो बहुत आगे रहिएगा। तो चलते हैं, देखिए पिछले वीडियोज में आप लोग को मैं नंबर के नंबर, सीरियल नंबर चल रहा था, बीच में आपको वन लाइनर क्वेश्चन आ गया, बहुत वेरी वेरी इंपॉर्टेंट था, उसको ज़रूर देखिए। तेईस चौबीस मिनट का, बाईस तेईस मिनट का है, वो बहुत इंपॉर्टेंट था, इसीलिए बीच में हम डाल दिए। फिर सीरियल चल रहे हैं, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ते हैं तो आपको एग्जाम में आना ही है। तो इसको क्या कीजिए, आप वीडियोज़ को देखिए, वीडियोज़ को रोक रोक के क्या कीजिए, एक कॉपी पे सीरियल लिखिए, वो एक दो तीन चार पाँच सब क्वेश्चन को आप क्या कीजिए लिखते जाइए, याद करते जाइए, लिखते जाइए, तो आपको एक कॉपियो बन जाएगा। तो नोट करने का कोई तरीका होना चाहिए ना, टाइम कितना बचेगा। और जो चीज़ नहीं समझिएगा तो आप कमेंट में लिख सकते हैं, या नहीं तो फ़ोन करके जो भी जैसे सुविधा हो क्लास में भी पूछ सकते हैं। तो चलते हैं, देखते हैं आगे। तो देखिए आपको डैश सिस्टम के सभी घटकों को जोड़ता है और इनपुट तथा आउटपुट के उपकरणों को सिस्टम के इकाई से इकाई से संचार करने देता है। वो क्या कहता है जानते हैं, कौन चीज़ होता है? तो वो सिस्टम बोर्ड होता है। एक सिस्टम का बोर्ड जो होता है वो होता है। डैश कुंजी का प्रयोग एम एस पावर पॉइंट में स्लाइड देखने के लिए किया जाता है। देखिए स्लाइड जो आप करते हैं पावर पॉइंट में, तो उसको देखने के लिए किस कुंजी का, किस की वो की का प्रयोग करते हैं, तो वो होता है एफ फाइव। देखिए डैश एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो डाटा को इंफॉर्मेशन में कन्वर्ट करते हुए प्रोसेस करता है, वो क्या होता है, प्रोसेसर होता है। डैश एक व्यक्तिगत नेटवर्क है जो कि कंपनी के कर्मचारियों के लिए इस्तेमाल होता है। डैश को सर्विस प्रोग्राम भी कहा जाता है। देखिए dash service program, service program भी कहा जाता है। कौन चीज़ होता है जानते हैं, यूटिलिटीज। डैश प्रोग्राम आपके कंप्यूटर सिस्टम को वायरस या उत्तर हानि उत्तर हानिकारक प्रोग्राम से बचाता है। यानी कि वायरस जो होता है, वायरस से बचने के लिए कौन चीज़ का उपयोग करते हैं, तो एंटीवायरस का। देखिए डैश विशिष्ट प्रोग्राम है जो निर्दिष्ट इनपुट या आउटपुट उपकरणों को क्या करता है, बाकी के कंप्यूटर सिस्टम में संचार करने की अनुमति देते हैं, तो वो क्या होता है, डिवाइस ड्राइवर्स। डैश एक समकेंद्रीय वलय है। देखिए ये क्या होता है, ट्रैक होता है, वो क्या होता है, समकेंद्रीय वलय होता है। डैश प्रिंट किए जाने वाले कैरेक्टर की ऊंचाई और चौड़ाई को प्रदर्शित करता है। क्या जानते हैं, फॉन्ट साइज। फॉन्ट साइज जो है ना, प्रिंट किए जाने वाले कैरेक्टर की ऊंचाई और चौड़ाई को प्रदर्शित करता है। डैश एक लाइट सेंसिटिव सेंसिटिव कलम क्या होता है? देखिए एक चीज़ ध्यान में रखिए, लाइट पेन जो होता है ना, एक लाइट सेंसिटिव कलम के जैसा उपकरण है। देखिए कलम क्या होता है, नोटपैड होता है ना, आप लिखते हैं कोई कलम से तो उसमें क्या होता है, आपको उसके जरिए जो लिखते हैं उसको क्या कहते हैं, तो एक डैश कह देगा, पूछ देगा, ये सब क्वेश्चन याद रखिएगा। डैश एक लाइट सेंसिटिव कलम के जैसा उपकरण है, उसका क्या नाम है, तो जानते हैं लाइट पेन। उसके बाद डैश एक स्प्रेडशीट, स्प्रेडशीट क्या होता है आपको फिर थ्योरी में बताऊंगा। स्प्रेड शीट जो होता है जिसका इस्तेमाल समांतर लेखांकन के उद्देश्य से किया जाता है, ये क्या होता है जानते हैं, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में किया जाता है। सीट स्प्रे स्प्रेडशीट जो होता है ना, सीट जो बनता है ना, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में होता है। उसके बाद देखिएगा क्या होता है, डैश कमांड को बाहर लाने का चरण है। देखिए क्या होता है, डैश कमांड को बाहर लाने का चरण है। बाहर लाने के लिए क्या होता है, एग्जिट कहते हैं ना, तो देखिएगा रेलवे स्टेशन और पे जाइएगा, गेट पे लिखा हुआ रहता है एग्जिट, तो यहाँ पे एग्जीक्यूशन एग्जीक्यूटिंग होता है, उसको एग्जीक्यूटिंग के तहत जो है क्या कर सकते हैं, कमांड से बाहर आप जा सकते हैं। उसके बाद है डैश को सिस्टम कैबिनेट या चेसी चेचिस भी कहा जाता है। तो सिस्टम यूनिट को क्या कहते हैं, सिस्टम कैबिनेट या चेसी चेचिस भी कहा जाता है। देखिए डॉट कॉम डोमेन का संबंध क्या है, देखिए आपको ओ आर जी किससे है, संगठन से, तो उसी तरह डॉट कॉम डोमेन संबंध किस क्षेत्र से रखता है, तो व्यापारिक संस्था से। कहीं पे जो देखते हैं व्यापारिक संस्था जो लिखा हुआ रहता है वो क्या होता है, तो व्यापारिक संस्था जो लिखा, व्यापार जो करता है ना वो डोमेन खरीदता है तो उसमें डॉट कॉम रहता है लिखा हुआ। उसके बाद रहता है ने डॉट नेट किस कंपनी का उत्पाद है, डॉट नेट जो है ना किस कंपनी का उत्पाद है वो आप लोग को पूछेगा, तो यहाँ पे आप लोग बेहिचक माइक्रोसॉफ्ट कंपनी का आप लोग टिक लगा सकते हैं। तो किस तरह से आपको पढ़ना है देखिएगा, आपको ध्यान में रखना होगा। देखिए कोई भी चीज़ ध्यान में रखने के लिए क्या करना होता है, बारीकी से पढ़ना पड़ता है। तो इस तरह से आप लोग क्या कर सकते हैं, याद करते रहिएगा और पढ़ते रहिएगा। और देखिए ध्यान दीजिए।